सबी मित्रों को राम राम आप सबी के इस्ट गुलूप वा माता पिता को चैश्परश मित्रों आज हम बात करेंगे बुद्ध की बुद्ध की लगन में इस्तती पर तो पहले जानते हैं बुद्ध ग्रह क्या है बुद्ध ग्रह रास्कुमार अर्था तीरवा ग्रह है तथा ये बुद्धी वा व्यापार का कारक ग्रह है इसका सवाब छड़े रुस्टा छड़े ट्रस्टा वाला होता है परतार चल्द ही गुस्सा हो जाना और चल्द ही मानने वाला बिल्कुल एक बालक की तरह है बुद्ध सौहाम में बिल्कुल बालक के सौहाब के समान होता है अतहे हैं बुद्ध को समझने के लिए आप एक बालक को समझते समझिये जैसे एक बालग अपनी बूली से और रूप से सबको अपनी और आकरशित कर लेता है वैसे ही बुद्ध प्रदान जातक भी अपने रूप और अपनी बूली से सबको अपनी और आकरशित कर लेता है ऐसा जातक काम की शुरुआत तो बहुत अच्छे से करता है लेकिन धीरे धीरे वह उस काम में धील देने लगता है जैसे की बालक के रूप में ही समझी है जैसे कोई बालक है और उसका कोई नया खिलोना आता है तो शुरू में वह उससे बड़े शौक से केलता है लेकिन धीरे धीरे उस खिलोने से उसका लगाप कम होता जाता है और कुछ दिन बाद वह दूसरे खिलोने की मांग करता है बुद्ध प्रधान वाला जातक अपनी बोली से बड़ी से बड़ी से वाको बांधने बाला होता है लगनगत बुद्ध वाला जातक सुन्दर, बुद्धिमान, मुरदभाशी, मिलनसार, यात्रों का सौकीन होता है ऐसे जातक को गड़ित की अच्छी जानकारी होती है ऐसा जातक एक कुशल प्यापारी होता है लगन में बुद्ध अपनी राशी में हो तो भत्र नामक महापुरुश योग बनाता है जिसके फलसुर जातक एक राजा के समान जीवन जीने वाला होता है लगन में बुद्ध वाला जातक तेज इश्मर शक्ति वाला होता है ऐसा जातक आस्तिक होता है ऐसा जातक बिनोदी वित्वानवा दिल आयो होता है ऐसे जातक को हवाई याता करने का बहुत शौक होता है ऐसे जातक की इक्षा सदेर नम्म बन पे रहने की होती है ऐसे जातक एक अच्छे जोदिशी गड़िता के सिख्षक, लेखक, क्लर्ग, एजेंट, व्यापारी होते हैं ऐसे जातक हुनर्मंद होते हैं ऐसे जातक लगन के बुद्ध की सब्तम डस्ट्री साथवे वापप पड़ेगी जिसके चलते जातक को ब्यापार में विशीष तरक्य देगी ऐसे जातक कुशल ब्यापारी होते हैं सब्तम डस्ट्री जातक के वेवाहिक शुकों में भी ब्रद्धी करेगी और जातक को ब्यापार वा दामपत्य का वोण सुक देगी जातक का बुद्ध यदि खराब इस्तिती में हो तो जातक को इस नायू तंत्र से सम्बंदित समस्याएं होती है ऐसा जातक तचा सम्बंदी लोगों से भी पलिशान देता है ऐसे जातक की इसमर्ण शक्ति कमजोर होती है ऐसा जातक करित में कमजोर होते हैं तथा वहें ब्यापार में भी कमजोर होते हैं बुद्ध को सही करने के लिए बहन, बुवा व बेटी से लिष्टे अच्छे रखें हिज़रों की बुद्वार के दिन यथा शक्ती सेवा करें गाए को पालक खिलाएं गरेज़ी व मदुर्वा की आराधना करें हरी बस्तु जैसे साबुत मुव, पालक, हरे कप्रे, हरी चूरी का दान करें मित्रों, अगर आप बुद्ध के विष्ए में अधिक जानकारी प्राप्त करना चाते हैं या अन्द कोई जोट्शिय प्रामर्स लेना चाते हैं तो स्क्रीन पर लिखे, नम्मर पर कॉंटेक्ट करें वा हमारे SS Astrology Research ग्रुप के विष्ए में कोई सुझाब देना चाते हैं या अधिक जानकारी लेना चाते हैं तो हमें कमेंट्स बॉक्स में लिखें या फोन करें धन्मेबाद